अगर बनेगी तो पोट रद कर दीगे अरे वो देखें कोट रद करेगा क्या करें कोट की बात है लेकिन बतिस बनेगा निश्चित बनेगा अब चिंता मत कीजिए अच्छा जगनाद ये पांच लाख ध्यूक्ति होनी थी या रोजगार देना था कल जिस तरह से मुखमंद्री जी के बात सुन लिये हैं नोकरी रोजगार की बात है हमनों जो सरकारी रिक्तपद है उसको हमनों पहले कर रहे है और रोजगार भी दे जो कि आज तक नियम ने बना था कोड़ी कमपणी में 75 परसंट जारखणडी का नोकरी वो भी उनों कर रहे हैं जारखन के हीट में सरकार बना है जारकन के हित में एक एक फाइसला होगा बीजेपी का कोई मुद्दा नहीं रहेगा बोलने का अभी सुने ना भी अभी मुक्मंदरी जी भी बोले अपलोग गोर साथ में किये बोले क्या कि 32 तो होगा अस्थार नितीब बनेगा जर्कंडी हित में बनेगा लेकिन बीजेपी लोग चाहते हैं हम भी गंगा महां धोले वो तो बनाया नहीं तो पचासी बनाया इसलिए उलोग भी चाहरा है सबसे 32 नहीं लगने का कारण आजसु पाटी है वो हमारे इस सदन में नहीं है सांसद है सीपी चोधरी जी आधरनी है सीपी चोधरी जी उनके जिसमें जिस दिन पचासी हां फाइनल हुआ था उनके छेतर में जबर्जस आतिस वाजी हुआ था तो फिर अभी बतिस क्यों इसलिए तो मुखमंतरी कहें कि पचासी वाले भी बतिस कह रहे हैं हाँ कहें कन्फिजन नहीं न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहें लगाता.in के साथ